अध्यक्ष्टी विश्वास मत्पर जो चर्चा आज पुधानमंत्री जी के बहुत संख्षिप्ध भाशन से शुरू हुई वो मेरे वरिष्ट साथी आधनिये जस्वन सिंग जी के धरदा तरकों से आगे बढ़ती हुई विभिन आयामों को छूती हुई मुश्टत पहुची है मैं विश्वास मत्का विरोध करने के लिए खड़ी हुई हूँ हर वक्ता ने चर्चा के शुरुवात जनादेश की व्याक्षा करते हुए की दो परस पर विरोधी व्याक्षा हैं इस सदन में जनादेश की रखी गई हुई हूँ सत्ता पक्षका कहना है कि ये जनादेश गचबंदन की सरकार के लिए था कोईलीशन के लिए था मेरी और से प्रत्रश्ण पूछा गया है कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलीशन के लिए था ये प्रश्ण अभी तक अनुत्परी था मैं उम्मीद करूंगे कि कल पधानमंत्री जवाब देते हुए अपनी बात इससे शुरू करें कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलिशन के लिए था अध्यक्ष जी जनादेश की जो व्याख्या चाहें आप स्मिकार करें लेकिन एक दिश्य जो इस सदन में उपस्थित हो रहा है उसकी अंदेखी आप नहीं कर सकते आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और विखरा हुआ विपक्ष होता था लेकिन आज विखरी हुई सरकार है और एक जुट विपक्ष है क्या ये जुट अपने आप में जनादेश की अवहेलना की खुली कहानी नहीं कह रहा लेकिन अध्यक्ष जी ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज का सही अधिकारी अपने राज्या अधिकार से वन्चित कर दिया गया त्रेता में यही घटना राम के साथ घटी थी राज पिलद करते करते बनवास दे दिया गया त्रेता में यही घटना धर्मराज युदिश्टि के साथ घटी थी जब धूर्ट शक्वनी के दुष्ट चालों ने राज्य के अधिकारी को राज्य से बाहर कर दिया था अध्यक्ष जी यदि एक मन्थरा और एक शक्वनी राम और युधिश्टि जैसे महापुरुशों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं तो हमारे खिलाब तो कितनी मन्थरा हैं और कितने शक्वनी करते हैं हम राज में बने कैसे रह सकते हैं अध्यक्ष जी शाद गामराज और सुराज की नियत ही नहीं है प्लीज दूम्हान दूम्हें कि उस पीस वा इंटरेस्टिंग अध्यप्ष जी रामराज और सुराज की शायद नियती ही ये है कि वो एक बड़े जटके के बाद मिलता है और इसी लिए मैं पूरे विश्वाज से कहना चाहती हूँ पूरे विश्वाज से कहना चाहती हूँ कि जिस दिन 28 तारीक की दोपहर को मेरे हदर्ण यनेटा अकल्विहारी वाजपै ने इस सदन में रानवंतरी पत से अपने त्याद पत्र की घोशना की थी हिंदुस्तान में उस दिन गामराज जी की भूमी का तैयार हो गया हिंदुस्तान में उस दिन सुराज की नियू पड़ दें तूर दर्शन के सामने जीवन्त प्रसारण देखने वाला हिंदुस्तान का वो मतदाता उनके अध्यादपत्र की घोशना के साथ करह उठे था यह अन्याय हुआ है अन्याय हुआ लेकिन अध्यक्ष जी अन्याय कभी ये सुवीकार नहीं करता कि वो अन्याय कर रहा है अन्याय तो अपने स्वार्थ को सिध्धांत का बाना पहनाकर इस तरह प्रस्तूत करता है जैसे सबसे बड़ा न्याय कर रहा है और यही सदन में घटा यही सदन में घटा धर्म निर्पेक्षिता का बाना पहिनकर हम पर सामप्रदाइक्ता का आरोप लगाकर ये तमाम लोग एक साथ हो गए एक जुट हो गए तह था मेरे नेताने उस समय धर्म निर्पेक्षिता बनाम सामप्रदाइक्ता पर राष्ट्रिय बहिस होनी चाहिए चाहते हैं हम हम चाहते हैं कि इस देश के संविधान निर्माताओं ने धर्म निर्पेक्षता की क्या कलपना की थी और इस देश के शासकों ने उसे किस वरूप में ढाल दिया इस पर राश्ट्य बहिस होनी चाहिए अब जक्ष जी हम सामप्रदाइक हैं हाँ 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 हम साम पुदाइख है क्योंकि हम बंदे मातरम गाने की वकायत करते हैं हम साम पुदाइख है क्योंकि हम राश्ट्रिय ध्वज के सम्मान के लिए लड़ते हैं हम साम पुदाइख है क्योंकि हम धारा 370 को समान करने की माइन करते हैं हम सामप्रदाइग है, हम सामप्रदाइग है, क्योंकि हम हिंदुस्तान में कुर्ट चलके वन्स और वर्धंक्या की बका लगता है हाँ, अद्धिक्ष जी हम सामप्रदाइग है, क्योंकि हम हिंदुस्तान में समान नागरिक संधिता बनाने की बात सकते है हम साम पड़ा एक है अग्ष जी क्योंकि हम काश्मेरी शालार्खियों के दर्द को जबान देने की होगा है अग्ष जी यह सद्वा है यह धर्म निर्पेच है दिल्ले की सर्दों पर तीन हमासिखों का कत्यान करने वाले यह कौप नहीं है है अग्या अग्ष सी अग्षि आप तो सख़ी है इस कुलिया और ऐसं जाने से रोका गया और बिस्था और अव्य। में अच्छ कुछ धूर कर दो खाने भीन जजए। यह झात नहीं प्रुट पर दो खूर करती की अरे जान का यह झाल पर दो खटीड़ बुड़ा तो रहन मंदर का शिला नास एक लिए खरीदेंस कर वा अरा का जात अध्यक्जी मैं कह रही थी ये सेकुलर हैं ये कॉंग्रेस जन्दृ दिल्ली की सडकों पर तीन हजार सिखुँ का देख्यम करने वाले ये कॉंग्रेसमेंड सेकुलर हैं और आप दिहार के साख्षी हैं अधिक जी मुस्लिम और यादर का छोड़ है नाई की राज़ित करने वाले ये जंतादर वाले सेक्विया तो दूसरे सदस्यों को कम से कम हमारे जैसे लोगों को यह अनुवत देनी चाहिए कि उनकी बात हम सुन सके मैं नहीं जानता किस रोश में यह लोग बोल रहे हैं आप से बहुत से रोश वालों को मैंने देखा है इसलिए मैं को आप खुष्मा जी बोल रही है उनकी बात को सुनना चाहिए और जिनको उत्तर देना हो उनको उत्तर देना चाहिए अध्यक्ष जी मैं उनके सेकुलर प्रिडेंशन का जिक्र कर रही थी अध्यक्ष जी अपने वोच बैंक को खुश करने के लिए निर्दोश रामभत्तों पर गोलियों से भूनने वाले ये सपा वाले सेकुलर चकमा शर्णार्थियों को भगाने वाले और घुस्पैटियों को बसाने के वकालत करने वाले ये 25 सेकुलर सच्चाई तो ये है अध्यक्ष जी कि हम सच्चाई तो ये है अध्यक्ष जी कि चुंकि हम अपने हिंदू होने पर शाम भैसूस नहीं करते इसलिए हम कमिनल हैं इसलिए हम सामतदाई हैं और इस देश में जब तक आप अपने हिंदू वोने पर शर्मिंद की महसूस नहीं करते आपको इन तथा कतित बुद्धी जीवियों से सेकुलर होने का सेटिपिकेट नहीं मिल सकता अजयक्षजी सेकुलर्जम की हमारी परिभाशा यह है कि हिंदू अच्छा हिंदू हो एक मुसल्मान अच्छा मुसल्मान एक सिख अच्छा सिख हो एक इसाई अच्छा इसाई और सब अपने अपने पंधों का अनुसरन करते हुए, एक दूसरे के धर्मों का आदर करी, ये हमारी परिभाशा है। लेकिन इनका सेकुलर्जम, इनका सेकुलर्जम हिंदू को गाली देने से शुरू होता है, और अगर आप उस गाली देने के कारतम में शृतत नहीं करते, तो आप सेकुलर हो ही नहीं सकते, और मैं कहना चाहती हूं, सरकार या ना सरकार हमें सेकुलर्जम की ये परिभाशा मान लेकिन पिछले विश्वास मत पर चर्चा सुनते सुनते मेरी आखें दबदबा गई जब इस सदन में भारतियता शब्द पर भी प्रश्चन लगा हूं आज से पहले तो कहते थे इंडियन नेस इंडियन निशनलिटी की बात कर सकते हो लेकिन इसी सदन में चर्चा के दोरान कहा गया मैं तो बहुत कद्र करती हूं मुरासली माहरंजी के लेकिन उन्होंने कहा भी डिफरेंट आप कौन सी संस्कृति की बात कर रहा है यह भारत भारत ये भारत येता क्या होती है मुझे था शायद इन में से कोई बोलेगा एक उम मुझे मैं अपने मित्र मुरासली मारंजी से बहुत अदब से यह कहना चाहूंगी भारत येता के माने कहीं पूछने जाने की जरूरत नहीं है अरे भारत येता कार्थ यही है कि भंगडे से भरत नात्यम तक सारे निर्थ्य भारत वर्ष के निर्थ्य है भारत येता के मान अमरनाथ से लेकर रामिश्वरन पर सारे तीर्थ भारत वर्ष के तीर्थ हैं। आप पूछते हैं कि एक संस्कृति के क्या माइने हैं। अजक्सी एक संस्कृति के माइने यहीं हैं कि शिव का भ्यक्त अमरनाथ का जल लेकर रामिश्वरन के पर पखारता है। यह एक संस्कृति का कारण हुआ है कि पश्टिम बंगाल में जन्द में हुए N.C. चेकरजी अपने बेचे का नाम सुमनाथ रखते हैं यही है एक संस्कृति मुझे संस्कृति का अधारण कहीं शब्द कोशों में देखने की जरूएत नहीं है वो इस सदन में परिदक्षित होती है लेकिन अध्यक जी सवाल ये है कि ये किसी सामप्रदाइक के नाम पर इकठे नहीं हुए है ये भी एक ओड़ा हुआ बाना है ये इकठे हुए है अपने गुनाहों के कारा है ये इकठे हुए है एक दूसरे को बक्ष देने की सौदे बाजी कि कारा जिहां ये अपने अपरादों के बेपड़ा होने के भैसे ही कठे हुए हुए है अध्यक जी ये सामप्रदाइक्टा के नाम पर हुई हुई सांझेधारी नहीं है अध्यक जी ये चारा कांडर हवाला कांडी की संजेदारी है इशारा समझ राचाहिए मैं किस की संजेदारी की तरफ जिपकर रगी अध्यक जी ऐसे ही में हुआ कि कौमन मिनमम प्रोग्राम में एक शक्त करॉप्शन के पेंडिन केसिस के बारे में नहीं ये ऐसे हो गया आखिर चार लोग बैठे सारी चीजों पर चरचा हुई लेकिन पूरे प्रोग्रैम में से बोफोर्स गायब है सेंट केक्स गायब है जेम्म गायब है शूगर्स के अंदर गायब है PSU Disinvestment Scam गायब है अरे जिनका धंडोरा फीट के चुनाओ में गए थे नर्सिंग राओ एपिटोम आफ करप्शन की चार्जशीट निकाल कर चुनाओ में गए थे आज उसके उपर एक शब्द भी नहीं और यूरिया स्केम के उपर कहते हैं प्रदानमंत्री यूरिया स्केम में अफसर पकड़ेगा है लेकिन दोनों के रिष्टेदार अभी नहीं पकड़ेगा ये पांच दिन का समय दिया गया आफिर क्यों इसलिए मैं कहती हूँ ये सांजेदारी सांपदाइटा के नाम पर नहीं हुई है ये सांजेदारी एक दूसरे को माथ करने के सिध्धांत के नाम तर्टी बैसा चाहिए अध्यक जी ये कहते हैं गांबिलास परेस्वान कहते हैं ये सरकार चलेगी आज यहां कहा जाता है ये सरकार चलेगी नहीं दोड़ेगी पांच साल तक रहेगी मैं पूछना चाहते हूं मेरे नेता ने तो नहीं कहा बयान तो पहला बीजू पटना आक आया पहला बयान इस गफंट किस गटक ङव और आज पाकिए बुद दिता अचारी का बायान आयां पिणमर्मेंट पहली पर छपी उसका जिक नहीं कर दिया दिनाय लिलों ने किया इसका जिक्रिणों ने कर दिया दोलो चीज रिकार्ट पर आ जाएंगे, आगे बोली, आगे बोली, नर्सिंग ने अल्गु के हवाले से कहा गया, कि चुनाव के लिए साथ महीने से एक साल के बीच में तयार रहना चाहिए, ये बयान भाजपा की आपने और जेवी मतनायक में, क्या सांज है, ममता बैनर जी और सोमनाथ चटर जी, मैं पूछना चाहती है, उत्तरा खंडी महिलाओं के सम्मान का सौधा करके, नार अर्गत्तिवारी मुलाहिम सिंग की बदल में क्यों बैठे है, कभी नार के हितों के अंदेखी करके, कर्मा मिती ने देवे गावरा को निता क्यों सिकार किया, अपने घावों की पीडा भूल कर, ममता जी, अपने घावों की पीडा भूल कर, आप सोमनाथ ची के साथ मत्दान पेशे कर रही है, ममता जी आपको बोलना इसके लिए ड्वांस नोटिस देने की कोई ज़रूरत नहीं है उनको बोल लेने की जी ठीक है आपका नाम आपकी पार्टी से आएगा तो बोल लीजेगा मैं नाम क्यों ले रही हूं मैं बताना चाहती हूं मैं नाम क्यों ले रही हूं मुझे वो द्रिश्य मुझे वो द्रिश्य जसका तस्याद है मेरी आखों में बसा हुआ है मैं राज्यसभा की दर्शत दीर्गा में बैठी थी इसी सदन में नर्सिंग राओ जी की सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर मतदान हो रहा थी मैं वहां से बैठी देख रही थी एक वीलचेर के उपर ममता जी को लाया गया था यहीं बैठी थी वो चोतों से आए बुखर के कारण काप रही थी बराबर में बैठी दो सांसद महिलाओं ने उन्हें लाल कंबल उड़ाया वहां बैठी हुई मैं उस समय कम्यूनिस्टों की हिंसक प्रवट्टी को कोस रही थी मुझे मालूम है ममता जी के विरोध के स्वर बहुत मुखर होते हैं लेकिन हम उनके विरोध के अधिकार को मानने पा देते हैं हम उनके विरोध के अधिकार को स्विक्र भी देते हैं हम उनके आवाज को गैग करने के लिए उन पर हमला नहीं करते इसलिए पूछना चाहती हूं ममता जी से आज कई सदन में CPM के साथ बैट कर मतलान करेगी और पश्चिम बंगाल में जाकर उनके विरोध की राजनित करेंगी ये कैसी सांज है ममता जी ये कैसा धट गन्गा अध्यक जी मैं जिक्र कर रही थी कि केमों विक्तियों में अंतर विरोध नहीं है जो कारकमों में अंतर विरोध जलगता है वो तो माशाल्ला जब इनका प्रोग्राम आया मिनमाम प्रोग्राम मैंने उसको आधिसे अंतर तक पढ़ा एक बार मुझे लगा कि कुछ गलत गया ये हो नहीं सकता मैंने उसको दुबारा और पढ़ने के कुरंट बाद में रन्मू से निकला वहां भारत के कम्यूनिस्ट साथियों तुमने लेनिन से ये सिंतक का सफर एकी सफ़ा में पूरा कर लिया अध्यक जी अध्यक जी कोईलीशन के कंस्ट्रेंस को मैं समझ सकती है कुछ चीजों को बरतरफ रखना पड़ता है कुछ चीजों में सांजेदारी करनी पड़ती है अध्यक जी इसमें लिखा है इंशूरेंस सेक्टर निजी करन उसका कर दिया जाएगा और फॉरन कंपनी तक के लिए खोल दिया जाएगा मैं तो हैरान हुई क्योंकि एक साल पहले की बात मुझे जस्की तस्यात थी कहां गए चतुरा ननमिश है अध्यक जी आपके माध्यम से बताना चाहती हूँ मैं राजी सभा में याची का समिती की अध्यक्षा थी कमेटियोन पेटिशन की चेर परसन थी हमारी समिती के सामने एक याची का गायर की एक प्रस्तुत की गए जिसमें ये लिखा गया था कि LIC, GIC, इंशोरंस सेक्टर को जो प्राइविटाइज करने की एक सिफारिश मलहोत्रा कमेटी की तरफ से आई है वो लादू नतीजा ये थी वो पेटिशन और मैं आपको चौका दू ये बात कहकर वो पेटिशन किसी और ने काउंटर साइन नहीं की थी एक MP को प्रस्तुत करनी पड़ती है ये सायोग है कि चतुरानन मिश्र राजी सभा से मेरे साथ लोग सभा में आये हैं दो-चार दिन में शायद केबिनेट के मंत्री भी बनने वाले हैं वो पेटिशन काउंटर साइन की थी चतुरानन मिश्र राजी और अध्यक जी मुझे कहा गया था कि अगर ये इंप्लिमेंट कर दी गई रिपोर्ट तो इस पेटिशन ये पेटिशन इंट्रक्ट्रस हो जाएगी इसलिए कम से कम इंटरिम डिरेक्शन गवर्ट को दी जाएगी ये इंप्लिमेंट नहीं हूँ पेटिशन कमेटी के अध्यक्षा के नाते मैंने सरकार को डिरेक्शन दी थी कि जब तक इस कमेटी की रिपोर्ट नहीं आ जाया हम बहुत जल्बी इस कमेटी की रिपोर्ट देंगे तब तक मलहुतरा कमेटी की सिफारिशे लागू न की जाए और इस याचिका समिती ने इस याचिका पर रिपोर्ट देने से पहले सारी पुलिटिकल पाइटिस के लोगों को बुलाया था सारे राजनातिक दल के प्रतंजी आया थे इसमें जागवत तेरिम अध्यक जी प्रेमियर घटा किस युनाइटिट फ्रेंट का जनता देल जिनकी सब्कार है जिनके प्रेमियर आप कुछ कहना चाहता तो आप मिनिस्टर है बोलिए अगर कोई अब्जेक्स ने बूल बात है तो बताईए अगेंस्ट रूल हो तो बताईए नैं यूर मिनिस्टर ना हो वो रेफर कर रही है एक ऐसे डॉक्यमेंट को जो हाउस में ले प्रॉम दूगा पूल प्रॉम दूगा बताईए कोई कानुगा फॉमना चेकर जी और चकुरान उमिश्व को सुना कर दुबाला कहना चाहूंगी मेरी पार्टी का पॉलिसी तो भार्टियों के लिए खोल दो, फॉर्मर्स के लिए मत खोलो, लेकिन आप भी पार्टी का पॉलिसी पढ़कर सुला रही हूं मैं इसको केवल ये पढ़के बता रही हूं, कि सत्ता की दौर में मद्धोश होकर आदमी इतनी उलट वाजी भी खा सकता है, कि पचास साल तक जिन्मीतियों को लेकर आपने राजनीत की है, आज वो राजनीती टोटल की टोटल एपसलूट की एपसलूट आप छोड़ देंग सिर्फ इसलिए कि सत्ता लोलुटा की दौर में या एंटी पीजे पिस्तांस के अंदर आपको कॉंग्रिस के साथ बचना है, आपको जनता दिल के साथ बचना है, इसलिए मैं आपसे कह रही हूं, अध्यक जी, यहां सदन में ये छोड़ सकते हैं, लेकिन बाहर जब अपने छेत्रों में जाएंगे, इनका कारकरता इन्हें छोड़ने नहीं देगा, और ये अंतर बिरोद इस सर्कार को गिराने का कारान बनेंगे, राम बिलाइस पासवां कहते शरत यादा वह भी कह रहे थी, नहीं ये सर्कार तो चलेगी, नर्सिंग आउज ने आज कह दिया चले अखंश सर्कार, अखंश सर्कार बिलाइस्टीण तão सर्कार लजेय थी, नर्सिंग इस पासवां कि यादेशने कुले है, विध्यूर मोईख इखं़ु senza बनेंगे शरतीगा और लज्यूराइस मैं अन्द़ कहते हैं, आज हलो को तो याद वाह भी कहते हम आपनेंगे, नह इसलिए भाई शरदयादव से कहना चाहूंगी कि यह प्रयोग नया नहीं है। मैं भाई शरदयादव से केवल इतना कह रही थी, यह प्रयोग नया नहीं है। यह प्रयोग आपके गुरु राजनारायन जी पहले कर चुके है। बीज दिन के अंदर कॉंग्रेस ने समर्थन वापस लिया था। और मेरे आधान ये नेता चनुशेकर जी बाईजे, चार महीने के अंदर इंसे समर्थन वापस लिया था। आप किस आधार पर विश्वास कर रहे हैं। किसार आप्के इस्राइस का कोई आधान होना चाहिए इपिहास से अभी कुछ नहीं सीकहा और मैं पाझियास में को क्या तै कि अभी मागद सी क्या अधना कॉछ Łो मैं को भाई शारादयादाव सही पूछ आध मैं अपने समाज वाधियों का इपिहास थी माद है अभी कह रहे थे शरद यादव डॉक्तर लोहिया यहाँ पर थे समाजवादियों के पास तो डॉक्तर लोहिया की दो रेडिमेड उक्तियां सरकार बनाने और सरकार गिराने के लिए हर समय मौझूद है पहली डॉक्तर लोहिया ने कहा था कॉंग्रेस को हराने के लिए शेटान से भी हाथ मिलाना चाहिए और दूसरी कहे थे डाप्तर साहब सुधरो या तूटो तो अध्यक जी अब तो कॉंग्रेस की जगे भाजपा को फ्रेम में रखकर शेटान से हाथ मिलाने की वखालत करना है शरत जी अगर फोले दिन की बात है जब होगा सुधरो या तूटो और हो भी क्यों नहीं शरत यादव बहुत सही बात है 65 लाक वाले मंत्री मंदल में और 3 लाक वाले बंदल में तो क्यों नहीं बोलेंगे मिश्चित तोर पर चंद दिनों की बात है जब यह होगा, सुधरो याद तूटो, इसलिए मैं एक बात कहे कर अपनी बात समात करना चाहूंगे, अधियक महोगा है, यह जो यह जो कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कि सरकार प्वांच साल चलेगी, प्वांच साल चलेगी, नहीं, अधियक जी इस पुलिटिकल यह जो एक सामुहिक मंदली, एक सामुह गीत गाने के लिए आई हैं, यह अपना अपना रागलापने के लिए इतने आदी हैं, कि गिन शुरू होने से पहले यह शिराजा बिखर जाएगा, लेकिन हा, जितने दिन यह देश आपके हाथ में रहे, इश्वर इस देश की झाल